हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक और नए एपिसोड के अंदर। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं जो जोंग होता है, जो कंट्रोल रूम है उसके अंदर आ चुका होता है और कुछ कंप्यूटर पर कर रहा होता है। तभी जो सीकिन है वहाँ पे आ जाती है। उसे देख करके जो जोंग है वो बोलता है कि सीकिन तुम एकदम बिल्कुल सही टाइम पे आए हो, जरा आकर के यहाँ पे मेरी इन्फॉर्मेशन देखने के अंदर मदद करो। और हम देखते हैं कि वो इन्फॉर्मेशन देखने के अंदर बिजी वो हो जाता है। और एक्चुअली यहाँ पे जो युआन कांगे है, यानी जो स्नो कल्ट की लीडर है, उसकी इन्फॉर्मेशन आई होती है, जिसका रियल नाम हारा सुया होता है और वर्तमान में 20 साल की होती है। और ये जो नियांग क्षेत्र है नारा प्रदेश का, वहाँ पे जन्म इसका हुआ था। इसके जो पिता है उसका नाम था हारा सुयुन और जो माता है उसका नाम होता है कामागी कामिको। और जो इसके पेरेंट्स है दोनों ही नियांग देश के जो दिव्य संप्रदाय है उसके वफादार विश्वासी होते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा विश्वास होता है जो दिव्य कल्ट होती है उसके। तभी जो सीकिन है वो बोलती है अच्छा तो आप इसके बारे में जानकारी है वो देखना चाहते हैं। तभी जो जोंग होता है वो बोलता है कि एक्चुअली मुझे संदेह है कि जो ये लीडर है युआन कांगे, इसके पास ऐसी शक्तियां हैं कि दूसरों को पावर देने के बाद में वो जब मर जाते हैं तो वो सारी पावर वापस इस लीडर के पास में आ जाती है। जिन लोगों को भी इसने आई सोल वो दी है और उसे खा करके जो पावर अवेकन की है, मुझे लगता है कि मृत्यु के बाद उनके पास जो भी सुपर पावर्स होती है, म्यूटेंट पावर होती है, वो वापस इसकी लीडर है उसके पास आ जाती है। अब जैसे ये बात स्वीकिन सुनती है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होती है। तभी जो जोंग है वो आगे बोलता है कि जो हाल ही फिलहाल में हमारे प्रदेश के अंदर जो ज़ॉम्बी वाला मामला हुआ था, मुझे लगता है कि ये भी कहीं ना कहीं यहाँ पे जो लीडर है उससे जुड़ा हुआ मामला लगता है। और मेरे अनुसार मेरे पास अभी वर्तमान में कोई है ना सबूत नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि 100% अगर इसकी हम लोग स्पष्ट जांच करें तो मुझे कोई ना कोई चीज़ है वो मिल जाएगी। अगर मैं इस चीज़ के रिजल्ट पे नहीं पहुंचूंगा तो मुझे रात को नींद है वो नहीं आएगी और खाना भी नहीं पाएगा। तो मुझे कंफर्म करना होगा इस चीज़ को कि ये बात है ना मेरा जो सिर्फ खाली प्रिडिक्शन ही है या फिर वाकई इसके अंदर कोई सच्चाई है। ये सुनने के बाद में जो सीकिन होती है वो बोलती है अगर ऐसी बात है तो चलो इसकी जो डिटेल है वो देखते हैं। तो जो डिटेल है उसके बारे में बताया जाता है कि जो युवा कांगे थी वो तीन साल की थी तब उसे तिनाई शहर के जो चांगा जिला था उसके दो सौ जो छप्पनवीं बिल्डिंग जिंग स्टील थी वहाँ पे वो लोग रहने लग गए थे। और उसी वर्ष से जो यहाँ पे इसके फादर थे और उसकी जो वाइफ थी उन्होंने तिनाई शहर के अंदर एक जो धार्मिक शाखा है उसकी स्थापना की। और उस शाखा के अंदर जो है ना यहाँ पे युवान का के फादर थे वो लीडर बन गए और उसकी जो मदर थी वो यहाँ पे जो हाई प्रीस्ट की पोजीशन है वो हासिल कर ली। और इसी प्रकार से इन्होंने अपने कल्ट को काफ़ी अच्छे से चलाया और अपने संप्रदाय को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए और भी ज़्यादा विश्वासियों को आकर्षित करने के लिए उन्होंने झूठ बोल दिया कि उनकी जो बेटी है युवान कांगे उसके पास बहुत ज़्यादा अलौकिक शक्तियाँ हैं, इसलिए उसे धर्म का जो धर्म गुरु है वो पद है वो दे दिया गया, जिस कारण जो सभी संप्रदाय के लोग थे हमारे जो दिव्य कल्ट के वो सभी उसके सामने झुक गए। लेकिन जब तेरह साल बाद में ये जो चीज़ें वैसी नहीं रही, तेरह साल बाद में जो यहाँ पे युवा कांगे मदर और फादर थे वो अपने जो नारा प्रांत है वहाँ पे जो संप्रदाय का एक ना सभा थी उसे अटेंड करने के लिए प्लेन से जा रहे थे तो एक्सीडेंट के अंदर वो मारे गए। अब जैसे ये न्यूज़ संप्रदाय के लोगों को मिलती है तो उनका विश्वास इस संप्रदाय से उठ जाता है और उनका ये जो विश्वास था युवा कांगे के पास दिव्य अलौकिक शक्ति है उससे भी वो हट जाता है, क्योंकि अगर उसके पास इस प्रकार की शक्तियाँ होती तो वो अपनी मदर फादर को भी बचा सकती थी। तो इसका मतलब उसके पास कोई भी देवीय शक्तियाँ गॉडली पावर है वो नहीं है। इसलिए सभी जो लोग थे संप्रदाय के वो गुस्सा हो गए और सारा का सारा गुस्से का निशाना यहाँ पे युवा कांगे को बना लिया गया।
और जैसे जो तिनाई सिटी है उसकी पुलिस को इस, इसके बारे में रिपोर्ट मिली 2046 के अंदर, तो यहाँ वहाँ पे युवा कांगे को रेस्क्यू किया गया। इस मामले के अंदर 136 लोग शामिल थे जिन्होंने जो युवा कांगे के साथ बहुत ही गलत व्यवहार वो किया और उसे बचा तो लिया गया, लेकिन अचानक से वो एक दिन वहाँ पे गायब हो गई, जैसे कि जो पानी है वो वाष्प के अंदर गायब हो जाता है। और जैसे ही अपोकलिप्स स्टार्ट हुआ उसके बाद में जो युवा कांगे है स्नो वर्शिप कल्ट की जो लीडर है उसके सामने अपने आप को प्रदर्शित किया और अपनी शक्तियों का विस्तार, जो धर्म के सबसे ज़्यादा नौसिखिए चीज़ें होती है, मतलब जो धर्म की बातें होती हैं उसके द्वारा धोखा देने वाले तरीकों को भरोसा करते हुए सभी को अपने अनुयायी वो बनाने लग गई। और जो स्नो वर्शिप कल्ट है वो तिनाई शहर का सबसे बड़ा संगठन है वो बन गया। और ये सब सुनने के बाद में जो स्वीकिन होती है वो बोलती है वाकई में जो युवा कांगे है उसके उसके साथ तो वाकई में बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ। तो ये सुनने के बाद में जो जोंग होता है वो बोलता है कि ये सब अनुभव करने के बाद में आप अपोकलिप्स के टाइम इतने ज़्यादा उद्धारक या दयालु है वो तो नहीं हो सकते जितने कि यहाँ पे जो युवा कांगे अभी दिखा रही है। तो जो स्वीकिन है वो बोलती है कि अगर मैं इस तरह का कुछ अनुभव करती तो मैं सामान्य स्थिति के अंदर अपनी जो मेंटल स्थिति है उसे बना करके नहीं रख सकती थी। यदि मेरे साथ ऐसा होता तो मैं केवल ये सोचती कि मैं पूरी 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 की पूरी जो दुनिया उसे डिस्ट्रॉय कर दूं या फिर जो पूरी पूरी दुनिया है वो जैसा मैं चाहूँ उसी प्रकार से काम वो करे, उसी प्रकार से चले। तभी जो जोंग है वो बोलता है कि अब मुझे सब कुछ धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि जो ज़ॉम्बी संकट आया था उसके पीछे सभी लोग ये सोचते हैं कि जो स्नो कल्ट है उसे सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है, उसके दस हज़ार विश्वासी जो अनुयायी है उन्होंने खो दिया है, तो सबसे बड़ा नुकसान उन्हें ही हुआ है। लेकिन असलियत के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उनके जो विश्वासियों की मौत के कारण जो युवा कांगे है उसकी साजिश का ही हाथ होना चाहिए कहीं ना कहीं, क्योंकि उसने जानबूझ करके ऐसा जो अपोकलिप्स है वो लाया है ताकि उसके जो अनुयायी है वो माने जाए और जो युवा कांगे है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए। अब ये सुनने के बाद में जो सीकिन है वो बोलती है लेकिन जोंग क्या तुम्हारे पास इसे साबित करने के लिए कोई सबूत है क्या? तो हम देखते हैं जो जोंग होता है पहले के समय लेता है और फिर बोलता है कि पहले इस बात का कोई भी अस्तित्व नहीं था, लेकिन अब ये बात है वो पॉइंट बनाती है। तो ये सुनते ही जो सीकिन है वो रोमांच से है ना एक्साइटेड हो जाती है और बोलती है क्या तुम्हारे पास प्रूफ है? तो जो जोंग होता है वो बोलता है कि याद रखें जब मैंने कहा था कि मुझे संदेह है युवा कांगे की शक्तियाँ मौत के बाद वापस आ जाती है, तो तुम ही एक बार सोचो कि जो युवा कांगे उसके पास में है ना जो ब्लेसिंग है, साथ ही में हीलिंग है और जो आई सोल है और जो बर्फ़ की शक्तियाँ हैं, मतलब चार चार प्रकार की स्पेशल पावर उसके पास मौजूद है। और अगर ये जो सारी शक्तियाँ हैं अवे नेचुरली अवेकन हुई होती तो जो ज़ॉम्बी वेव आई थी, ज़ॉम्बी वॉर हुआ था, उस समय तक वो अपनी शक्तियों को जागृत करने के लिए छुपाती नहीं। इसका मतलब यही हुआ कि उसके पास जो म्यूटेंट पावर है उसकी जो उत्पत्ति है वो अज्ञात है। जैसा कि मैंने कहा कि ये मेरे जो उस सिद्धांत को और भी अधिक सिद्ध करती है कि लोगों के मरने के बाद में जो शक्तियाँ युवान कांगे के पास में वापस चली जाती है। ये सुनने के बाद में जो सीकिन होती है वो बोलती है कि जो विश्लेषण मैं कर रही हूँ उसके आधार पर हम ये पूरी तरह से ये अनुमान नहीं लगा सकते और ये अनुमान लगाना असंभव ही है कि जो युवान कांगे है अभी कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
और जिस प्रकार से हर क्षमता की कोई ना कोई वीकनेस होती है, लेकिन एक ही समय के ऊपर एक व्यक्ति के पास अगर बहुत सारी शक्तियाँ होगी, उसकी कमजोरी का पता लगाना लगभग असंभव है, वो हो जाएगा। तभी जो जोंग है वो बोलता है, युवा कांगे को इस बात से फ़र्क वो नहीं पड़ता कि जो मरने वाले लोग हैं उसके कल्ट के हैं या नहीं, बस वो अगर उन्होंने आइस सोल है वो खाई है और वो लोग मारे जाते हैं तो वो युवा कांगे के लिए एक अच्छी बात है, वो उसे और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो करने का कार्य वो करेंगे। तभी जो सीकिन है वो बोलती है कि ये जो चीज़ है वो थ्योरी के अंदर तो सही है, लेकिन इस चीज़ को प्रत्यक्ष करने के लिए हमें किसी न किसी सबूत की ज़रूरत होगी, हम सिर्फ बातों से इस बात को एक्सप्लेन वो नहीं कर सकते। तभी जो जोंग है वो बोलता है, उसने हमारे जो चारों बेस हैं उन्हें डिस्ट्रॉय करने के लिए ज़ॉम्बी वेव का इस्तेमाल किया और ये जो युद्ध है वाकई में उसके लिए काफ़ी अच्छा रहा और जाने से पहले उसने हम सभी बेस वालों को जो आई सोल है वो भी उपलब्ध कराई। इसका मतलब तो यही हुआ कि भविष्य के अंदर वो जल्द ही हमारे ऊपर किसी प्रकार की कार्रवाई करने के लिए जा रही है। और जो युवा कांगे है केवल सिर्फ इसीलिए इसी समय इसलिए साथ बैठी है कि जो जियांग क्षेत्र के लोग हैं वहाँ भी मौजूद है और उन्हें इस समय जो युवा कांगे सिर्फ उन्हीं से डर सकती है। वो बस यही इंतजार कर रही है कि जब कैप्टन बियांग यहाँ से दूसरी तरफ चले जाएंगे तो जो सुनो कल्ट है वो अपना जो चाल है वो चल देगा और इस चीज़ को सबूत के अंदर इस्तेमाल है वो किया जा सकता है। और ये वही रुमाल होता है और इसी रुमाल को देते हुए जो सीकिन है वो बोलती है कि आखिर ये है क्या, तो जो जोंग है वो बोलता है कि जो ली जियान है उसने चुपके से मेरे हाथ के अंदर ये जो रुमाल है वो थमा दिया था, जैसा कि उसका जो बेटा है वो मारा जा चुका है। अगर ये इस प्रकार की परिस्थितियों के अंदर नहीं होता तो उसके चरित्र के अकॉर्डिंग वो कभी भी इस चीज़ का जोखिम है वो नहीं उठाता। और इसी प्रकार से जो सीकिन है वो डिटेल फिर से पढ़ने लगती है कि जो फ्रूट है वो खाने से मति भ्रम है वो हो जाती है और जो कुछ जड़ें वो अजीब व गरीब है, ऐसा लगता है कि उनके अंदर किसी प्रकार के प्राणी हैं, ऐसा लगता है कुछ प्रकार की संदिग्ध लाशें हैं, इस प्रकार की अलग अलग डिटेल होती है। और जो भी कम उम्र के लड़के होते हैं इस कल्ट के अंदर शामिल होते हैं उनका शुद्धिकरण समारोह है उससे गुजरना पड़ता है और युवांग कांगे खुद अपने हाथों से ये जो शुद्धिकरण है वो करती है। और जो युवा कांगे है उसने अपने हाथों से ही एक जो महिला पादरी है यानी एक जो महिला प्रीस्ट है उसका गला घोट करके जान से वो मार दिया। मेरा बेटा मर चुका है, एक पिता के रूप में मैं उसका बदला लेने के अंदर सक्षम है वो नहीं हूँ। अगर किसी दिन मौका सही हो तो मुझे लगता है कि ये जो जानकारी है तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होगी। और हम देखते हैं कि ये जो जानकारी होती है वाकई बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, जिन्हें पढ़ करके जो यहाँ पे सीकिन है काफ़ी ज़्यादा नर्वस है वो हो रही होती है। और सारी डिटेल पढ़ने के बाद में वो जोंग को बोलती है अगर ऐसी बात है तो मैं समझ सकती हूँ कि उसने ऐसा कदम वो क्यों उठाया होगा। तभी जो जोंग है वो बोलता है कि जो ली जियान है उसने जो डिटेल है वो प्रोवाइड की है और जो तथ्य मैंने खोजे हैं उनको मिला दिया जाए तो लगभग मेरी जो बात है वो सही साबित होती है और जो ज़ॉम्बी संकट आया था उसके पीछे भी कहीं ना कहीं उसी का हाथ है वो होना चाहिए। अगर वास्तव में इसी प्रकार से जो युवा कांगे उसे डेवलप्ड है उसकी पावर करने की अनुमति दी जाए तो मुझे लगता है कि पूरे देश नहीं पूरी दुनिया के अंदर उसका कब्जा है वो हो जाएगा और वो यहाँ की गॉड है वो बन सकती है। तभी जो सीकिन है वो बोलती है कि अगर हमें इस बात का पता भी चल गया है तो इसका क्या ही फ़ायदा, अगर हम इसे सभी लोगों को बता देते हैं तो कोई भी लोग हमारी बातों पर विश्वास नहीं करेगा, क्योंकि जो युवा कांगे उसने सभी लोगों को धोखा है वो दिया है और उसके जो अनुयायी है उनका दिमाग तो इतना ज़्यादा खराब है कि वो इसके लिए अपनी जो जान है वो भी देने को तैयार है। तभी जो जोंग है वो बोलता है कि हमें शीघ्रता से इस चीज़ से निपटने का कोई रास्ता है वो खोजना चाहिए। तभी जो सीकिन है वो बोलती है हम अकेले हैं ना इस चीज़ के लिए पर्याप्त है वो नहीं है, उसका सामना वो नहीं कर सकते। तिनाई शहर के जो बाकी ताकतें बेस हैं उन्हें भी जो युवान का साजिश है उसके बारे में बताना होगा। सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है। और जो जियांग क्षेत्र से हमें समर्थन हासिल करने की जरूरत है। तिनाई शहर के अंदर जितनी भी जो सेनाएँ थी, जो बेसेस थे, उन्हें भारी नुकसान हुआ है। अगर वो हमारे साथ शामिल भी हो जाती है युवान कांगे के खिलाफ तो फिर भी हम उसके अपोनेंट है वो नहीं बन सकते। तभी जो जोंग है वो बोलता है कि ये बात तुम्हारी सही है, लेकिन जो जियांग क्षेत्र के लोग हैं वो इस बात पे ना ज़्यादा गौर है वो नहीं करेंगे और मुझे लगता है कि वो जिस प्रकार की साजिश रख रही है उससे उन चीज़ का कोई लेना देना है। एक्चुअली जियांग क्षेत्र है उसका मुख्य उद्देश्य ये है कि वो अपने आप को अस्तित्व बनाए रखें। वो इस प्रकार का कार्य नहीं करते कि भाई ये जो चीज़ है वो न्याय संगत है या नहीं। हो सकता है भविष्य के अंदर अगर इस बात का पता चले तो युवांग कांगे को वो अपनी टीम के अंदर भर्ती कर लें और उससे भी है ना काफ़ी अच्छे अपने जो मिशन है वो कराने लग जाए। और जैसे ही इस बारे में जो जोंगो सोचता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है कि अगर जो जियांग क्षेत्र के लोगों ने इसे भर्ती कर लिया तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उसकी जो ग्रोथ होगी कितनी ज़्यादा अधिक होगी। तभी जो जोंग है वो सोचता है तो क्या मुझे भी जो है ना कैप्टन यांग है उसके द्वारा प्रस्ताव मिला था अपने साथ जो ब्लेड सिटी है वहाँ पे जाने का, मुझे एक्सेप्ट है वो कर लेना चाहिए। लेकिन यार मैं काफ़ी लंबे समय से इस बेस को बना करके यहीं पर रह रहा हूँ, मैं इस जगह को छोड़कर कैसे जा सकता हूँ? और अगर मैं वहाँ पे चला गया तो वहाँ पे रहना आसान नहीं है, फ्री में वहाँ पे नहीं रह सकते और वहाँ पे मिशन करनी पड़ेंगी और अपनी शक्तियों का ज़्यादा यूज करने के कारण, ओवरडोज के कारण मैं भी हो सकता है कैप्टन यांग की तरह वहाँ पे मार जाऊँ। मुझे लगता है कि आखिर मुझे इनमें से क्या चुनना चाहिए, ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही। अगर मैं वहाँ पे जाऊँगा तो वहाँ पे ओवरडोज से मर जाऊँगा, यहाँ पे रुकूंगा तो युवान के मुझसे लड़ना पड़ेगा, वो मार डालेगी। तभी जो सीकिन है वो बोलती है कि जोंग तुम मुझे लगता है अपने दिमाग का सही से उपयोग वो नहीं कर रहे। तुम ही सोचो कि आखिरकार इस प्रकार ही कौन से कार्य होगा जिससे कि जो जियांग क्षेत्र है उसके साथ संयोग वो ना करे। अगर इस बात पे सोचा जाए तो किस चीज़ के कारण सबसे अच्छा चिंता का कारण जियांग क्षेत्र के लिए हो सकता है ताकि वो यहाँ पे युवांग कांगे पे हमेशा नजर रखे या उसके साथ किसी प्रकार का कभी भी संयोग वो ना करे। तो जोंग होता है वो बोलता है कि अगर ऐसा कोई व्यक्ति या पर्सनालिटी वाला इंसान आ जाए जो कि जियांग क्षेत्र के प्रभुत्व को हिलाने की क्षमता है वो रखता हो, तब वो है ना इस प्रकार का कारण है वो हो सकता है। तभी जो सीकिन है वो एक स्माइल देते हुए बोलती है तो हमें जो ज़ॉम्बी वेव है उसका जो मेन कारण है, मेन सोर्स है, उसे सभी लोगों को कुछ बढ़ा चढ़ा करके बताना चाहिए। तभी जो जोंग यहाँ पे थोड़ा सा हेजिटेट है वो करता है और बोलता है कि अगर मैं सोचूं तो हमारे पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है। और जो ब्लड बेल्ट की शाखाएं पत्तियां वगैरह मैं लेकर के आया था तो डॉक्टर जू ने ना उन्हें चेक किया है, उनके अंदर भी किसी प्रकार का जो ज़ॉम्बी वायरस है वो नहीं दिखा है। तभी जो सीकिन है वो बोलती है कि माना कि हमारे पास हमारे पास कोई सबूत नहीं है, इस चीज़ का कोई महत्व नहीं है, लेकिन हम जियांग क्षेत्र के लोगों को ये विश्वास दिला देते हैं कि जो युवांग कांगे वो है ना उनके लिए खतरा हो सकती है। अगर वो इस प्रकार का संदेह उनके अंदर उत्पन्न हो जाता है तो आपको क्या लगता है कि वो इस चीज़ की जाँच जाँच वो नहीं करेंगे? जो जियांग क्षेत्र के लोग हैं वो पक्का इस चीज़ की जाँच है वो करेंगे और जाँच करते समय अगर युवांग कांगे इस चीज़ का विरोध करती है तो इसका मतलब ये होगा कि पक्का कोई ना कोई गड़बड़ है, तो पक्के से इस समस्या का जल्द से जल्द समाधान है वो ढूँढने की कोशिश करेंगे। तो ये सुनने के बाद में जो जोंग होता है वो बोलता है तुम्हारा आइडिया तो अच्छा है, लेकिन मतलब तो ये हुआ जो युवांग कांगे उसे ना खतरे के रूप में बड़ा चढ़ा कर दिखाना होगा कि वो जियांग क्षेत्र के लिए ना बहुत ही बड़ा खतरा है, ताकि वो यहाँ पे युवांग कांगे को अकेला है वो ना छोड़े। तो जो सीकिन है वो बोलती है कि हाँ तुम सही बोल रहे हो जोंग, और इसके साथ साथ एक बार तुम सोचो कि जब कैप्टन यांग को इस बारे में पता चलेगा जो युवांग कांगे उसके पास एक नहीं कई शक्तियां हैं, तो तुम्हें क्या लगता है जियांग क्षेत्र के लोग इस चीज़ के अंदर दिलचस्पी है वो नहीं लेंगे कि एक व्यक्ति के पास इतनी सारी एबिलिटी है वो कैसे हो सकती है। अब ये सुनते ही तो यहाँ पे जो जोंग है उसकी भी बत्ती है वो जलती है और वो मन के अंदर सोचता है कि एक बार जियांग क्षेत्र के लोगों का ध्यान इस ओर आकर्षित हो जाएगा तो बिल्कुल वो इस चीज़ की जांच करने के लिए जो यहाँ से जो युवांग कांगे उसे अपने जो जियांग क्षेत्र है वहाँ पे ले जाएंगे। तो इसका मतलब तो ये हुआ ना जो तिनाई शहर है वो सुरक्षित है वो हो सकता है। ये आइडिया तो बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे सावधानीपूर्वक एक जो प्लान है वो बनाने की जरूरत है। मैं ऐसे ही भाग करके कोई प्लानिंग है वो नहीं करा सकता जिससे कि मेरी जो लाइफ है वो रिस्क के अंदर पड़ जाए। तभी हम देखते हैं जो सिकिन होती है और भी लोगों को इन्फॉर्मेशन देखते हुए बोलती है कि जोंग हमारे पास और भी व्यक्ति है जिनकी जानकारी मौजूद है, क्या हमें उनके बारे में देखना चाहिए। और हम देखते हैं कि यहाँ पे जो हाई प्रीस्ट होता है जो लीडर के बाद में जो सबसे ऊंचा ओहदा रखता है और जो झेंग है उसकी डिटेल सामने की ओर आ रही होती है। ये देख करके जो जोंग होता है वो बोलता है क्या ये चीज़ इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे जो झेंग है वो तो मेल को बिल्कुल भी यहाँ पे जो युवांग कांगे उसकी कठपुतली है वो लगा, मुझे लगता है युवांग कांगे बस उसे पीछे से नियंत्रित कर रही है बस और कुछ नहीं है इसके अंदर। जो सीकिन है वो बोलती है लेकिन हमें ये पता करना होगा कि जो ये कल्ट है इनके सभी लोगों को इस बारे में पता है या फिर कुछ ही लोगों को पता है या फिर एक दो जनों को ही पता है। अगर कुछ ही लोगों को पता है तो हम इस चीज़ को है ना उन लोगों के उन्हीं के संप्रदाय के लोगों के खिलाफ भड़का सकते हैं और हम ये कह सकते हैं कि ये जो है ना यहाँ पे युवांग कांगे है वो बिल्कुल कपटी झूठी और एक विदेशी संप्रदाय को यहाँ पे लेने वाली है और इस अवसर का फायदा उठा करके जो सभी लोग हैं इस चीज़ का विरोध है वो कर सकते हैं। तभी जो जोंग है वो याद करते हुए बोलता है कि जो स्नो वर्शिप कल्ट है उसके अंदर कुछ लोग बचे हैं, अगर उन्हें सच्चाई पता होती तो मुझे लगता है कि वो इस प्रकार से अपने है ना चोट खाने का रिस्क है वो लेते, अपनी जान को जोखिम में डाल रहे। मुझे लगता है कि वहाँ पे कम ही लोगों को इस चीज़ की जानकारी है वो होगी। तभी हमें यहाँ पे जो जैंग है उसकी डिटेल दिखाई जाती है और ये बोलता है कि आठ साल की उम्र के अंदर ही ये जो युवांग कांगे है उसके पड़ोसी वो बन गया था और जिस दिन युवांग कांगे गायब हुई थी उसी दिन तियांग क्षेत्र को छोड़ करके जो जैंग है वो भी जा चुका था। अब ये डिटेल पढ़ने के बाद में जो जोंग होता है वो बोलता है लगता है कि जो जैंग है उसे भी इस पूरी योजना के बारे में पता था और हो सकता है कि ये दोनों ने मिलकर के इस प्रकार की योजना है वो बनाई हो। और जो अनुयायी है वो मारे गए थे वो यहाँ पे युवांग कांगे के लिए सिर्फ पोषक तत्वों और उसकी शक्तियों को स्ट्रॉन्ग करने का कार्य वो कर रहे थे। और वो फिर ज़ॉम्बी वॉर को याद करते हुए सोचता है कि उस बैटल फील्ड के अंदर पता नहीं उनके कितने सारे अनुयायी वो मारे गए थे और कितनी सारी जो शक्तियां हैं यहाँ पे युवांग कांगे ने अब्जॉर्व कर ली होगी। तभी जो जोंग है वो सीकिन को बोलता है कि हमें इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा सावधानी के बारे में सोचना होगा कि हम जो स्नो वर्शिप कल्ट है उसे किस प्रकार से नष्ट है वो कर सकते हैं, तो अभी तुम इस बात पर ध्यान मत दो।
और यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट हो जाता है जो जोंग होता है उसके रूम की ओर। और हम देखते हैं वो उछलते हुए अपने रूम के अंदर सो जाता है और वो बोलता है कि अपने घर और अपने बिस्तर से ना बेस्ट चीज़ कोई भी नहीं हो सकती दुनिया में, चाहे कहीं पर भी चले जाओ। तिनाई शहर को छोड़ करके मैं अगर किसी दिन जाऊँगा तो मुझे इस अपने बिस्तर को भी साथ में ले जाना होगा, क्योंकि ये चीज़ मेरे को बहुत ज़्यादा कंफर्ट है वो देती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि मैं यहाँ से जाना ही क्यों चाहता हूँ, लेकिन एक दिन ऐसी आ गई तब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे बहुत बेचैनी महसूस होगी। अगर ये जो सारी चीज़ें नहीं होती, snow worship cult, ice soul, blood vine, तो मैं इस प्रकार की उलझनों में नहीं उलझता। मुझे पता नहीं इन सभी के बीच में क्या रिलेशनशिप है, लेकिन एक बात समझ में नहीं आ रही कि स्नो वर्ल्ड की जो लीडर है वो अगर ज़ॉम्बी को कंट्रोल करती है तो जो बड़े वाले स्टील वाले ज़ॉम्बी थे, उड़ने वाले ज़ॉम्बी थे, उन्होंने चर्च के ऊपर हमला किया क्यों किया, और जो लीडर है उसके ऊपर हमला क्यों किया? और अगर जो लीडर है वो ज़ॉम्बी को कंट्रोल है वो नहीं कर रही तो आखिरकार कौन है जो है ना यहाँ पे लीडर की मदद कर रहा है ज़ॉम्बी को कंट्रोल करने के लिए। और वो यही सोचते हुए सारी चीज़ें सो जाता है कि अरे यार ये जो ब्लड वेल है उसके अगर वो ज़ॉम्बी पैदा करती तो उसके अंदर भी किसी प्रकार का ज़ॉम्बी वायरस मिलता, लेकिन वो भी नहीं मिला। तभी हम देखते हैं कि अचानक से जो जोंग होता है किसी अल्टरनेटिव जो स्पेस होता है या फिर एरिया के अंदर आ जाता है और अपने सामने देख रहा है तो वही ब्लड पेड़ देखता है जो कि साइज़ में बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। इसे देख करके जोंग वो सोचता है कि अरे यार मुझे अच्छे से याद है इसकी जो हाइट थी वो तो सौ मीटर ऊँचा था, कि आखिरकार ये इतना बड़ा है वो कब हो गया। तभी वो सामने की ओर जो चीज़ देखता है वो बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि वो जैसे ही नीचे जड़ों की ओर देखता है तो वहाँ पे बहुत सारे जो क्रिएचर होते हैं जो कि ज़ॉम्बी टाइप में दिख रहे होते हैं, जो कि वहाँ पे नीचे जिस प्रकार से है ना पौधे के जैसे आलू होता है ज़मीन के अंदर उगता है, उसी प्रकार से नीचे है ना एक तरह से खेती हो रही होती है ज़ॉम्बियों की। और अब जोंग को रियलाइज़ होता है कि वो एक्चुअल में ब्लड बेल की जो जड़ें थी उनके बारे में तो भूल गया। और वैसे भी जो ज़ॉम्बी है वो हमेशा भूमि के नीचे रहना पसंद करते हैं, जहाँ पे ज़्यादा अंधेरा हो और जहाँ का वातावरण बहुत ज़्यादा आर्द्र हो, ये स्थिति उनके लिए सबसे ज़्यादा अनुकूल होती है। और तभी वो देखता है सामने की ओर एक बंदा आता है अपने हाथ में चाकू लेकर के, और वो चाकू काट करके जो है ना ब्लड बेल होती है उसमें अपना जो ब्लड है जो सेक्रीफाइस है वो करता है। तभी हम देखते हैं जो नीचे ज़ॉम्बी होते हैं जो कि है ना अनकॉन्शियस थे, उनके अंदर धीरे धीरे कॉन्शियसनेस आने, आने लगती है और वो हिलने लगते हैं। और ये देख करके जोंग को सबको समझ में आ जाता है कि जो लीजियान है इसका मतलब यही इन ज़ॉम्बियों की है जिससे कि ये मूवमेंट करना शुरू है वो कर दिए थे। और हम देखते हैं कि जितने भी वहाँ पे ज़ॉम्बी होते हैं वो हरकत के अंदर आ जाते हैं और सभी अपनी आँखें वो खोल लेते हैं। इसी के साथ जो जोंग होता है वो भी अपने है ना इस ड्रीम से उठ जाता है। और हम देखते हैं कि यहाँ पे जोंग की ये जो रियलिटी जान करके हालत बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाती है और वो पसीना पसीना हो जाता है और वो सोचता है कि अब मुझे जो सारी चीज़ें वो समझ में आ गई, अब मुझे इनके बीच का जो कनेक्शन है वो भी समझ में आ गया। तो वो फटाफट से जो नोटबुक है वो उठाता है ताकि वो सारी चीज़ें नोट कर सके। और वो फिर ये नोट करते हुए सोचता है कि जो ज़ॉम्बी संकट है लगभग आज से 21 दिन पहले शुरू हुआ था, जब तिनाई सैन के अंदर जो पांचों बेस थे उनके ऊपर एक साथ ज़ॉम्बियों ने हमला किया था। जो ली जियान था वो भी है ना उस समय जो स्नो सेक्ट है उसके अंदर शामिल था। इसका मतलब जब से ली जियान वहाँ पे गया तभी इन ज़ॉम्बियों के अंदर कॉन्शियसनेस है वो आई है। दूसरे शब्दों में ये कहा जाए जो तिनियान शहर है पहले जो ज़ॉम्बी थे इस कारण से अटैक वो नहीं कर पा रहे थे क्योंकि जो ब्लड बेड जिन भी ज़ॉम्बियों को क्रिएट कर रहा था वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर थे, जिसके कारण या तो वो बर्फ़ के अंदर ही जमे रह जाते थे या फिर जो पानी है उसे बाहर ही वो नहीं आ पाते थे। और जब से जो ली जियान आया है उसने है ना उस कल्ट के अंदर जा करके उस ब्लड बेल के अंदर अपनी जो पावर है सेक्रीफाइस की, जैसे ही उसने है ना वहाँ पे शुरू की तो बड़ी संख्या में जो रक्त बेल है थोड़े समय के अंदर बहुत ज़्यादा परिपक्वता है वो हासिल कर ली, बहुत ज़्यादा मेच्योर हो गया और उसने जो ज़ॉम्बी किंग है उन्हें प्रोड्यूस करना है वो शुरू कर दिया। और जो युआन कांगे है वो ब्लड बेल को कंट्रोल है वो कर सकती है, जिनके द्वारा जो ज़ॉम्बी किंग है वो उसे डायरेक्ट कंट्रोल नहीं दे सकती, बस थोड़ा बहुत है ना उसे आदेश दे सकती है। और जो ज़ॉम्बी किंग है इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं है, इसलिए जो केवल साधारण आदेश है उसे स्वीकार कर लेता है। और यहाँ तक कि जो कांस्य बड़े वाले ज़ॉम्बी थे उड़ने वाले, वो है ना इसलिए हमला कर देते हैं क्योंकि उनके पास इतनी ज़्यादा समझ नहीं होती कि किस पे हमला करना है किस पे नहीं, क्योंकि उन्हें तो सिर्फ ऑर्डर मिला होता है हमला करने का। और जहाँ तक इस बात का सवाल है कि मुझे जब मैं ब्लड वाइन को चेक करने के लिए गया था तो वहाँ पे इस प्रकार की कोई जानकारी है वो क्यों नहीं मिली, मुझे लगता है स्नो वर्शिप संप्रदाय के लोगों को ये पहले से ही पता था, तो उन्होंने जो महत्वपूर्ण सबूत है उन्हें छिपा दिया और फिर एक ऐसी जगह चुनी जहाँ पे हमें लगे कि ये जगह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन वहाँ पे हमें जाने पे जाँच करने पे कोई भी सबूत है वो ना मिले। मुझे लगता है यहाँ पे बहुत ही गहरी साजिश है वो स्नो वर्शिप कल्ट वाले लोगों ने रची है। उफ, आखिरकार मैंने सारा का सारा जो तथ्य वो समझा लिया और समझ लिया और मुझे लगता है यही जो घटना है सत्य होनी चाहिए। और वो इस प्रकार से डायरी को साइड में फेंक देता है क्योंकि क्योंकि उसने यहाँ पे बहुत ही बड़ी जो मिस्ट्री है बस बैठे बैठे ही सोल्व कर ली होती है। जब तक हम किसी भी प्रॉब्लम की जो जड़ों तक पहुँच जाते हैं तो उसकी समस्या का हल ढूंढना भी हमारे लिए आसान है वो हो जाता है। जो युवान कांगे है वो बड़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उसने ज़ॉम्बी वेव के अंदर ज़ॉम्बी वॉर को होने दिया और सभी ज़ॉम्बियों को मरने दिया। यहाँ पे वो जानबूझ करके अपने ज़ॉम्बियों को इसलिए बनाया क्योंकि वो जियांग क्षेत्र से आई जांच टीम को ये विश्वास दिलाना चाहती थी कि जो तिनाई शहर है वहाँ से जो ज़ॉम्बी संकट है वो प्रॉब्लम पूरी तरह से हल है वो हो चुकी है। युवान कांगे को ये डर था कि जो दूसरों पे अगर दूसरे जो है ना पावरफुल बेस है उनके ऊपर हमला करेगी तो वो पहले इन जांच दल वाली टीम को जाने दे, स्पेशल टीम को जाने दे, और उसके बाद में इसने जो बहुत सारी ज़ॉम्बीज डेड बॉडी को इकट्ठा करके रखा है उनके द्वारा सभी जो बची कुची पावर है बेसों की उनके ऊपर हमला करा देगी। और अगर इस प्रकार की परिस्थितियों के अंदर हम जो कैप्टन यांग है उसे सारी स्थिति बता दें और उसे शहर छोड़ने से रोक दें, फिर भी जो युवांग कांगे है उसने इतने सारे लोगों की है ना जो पावर्स को अवशोषित है वो कर लिया है, भले ही उसकी पहचान उजागर हो जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने के बाद में कोई भी उसे हरा सकता है तिनाई शहर के अंदर। इसके अलावा यहाँ पे जो कैप्टन यांग है उसकी जो शारीरिक स्थिति है वो भी अच्छी नहीं है, तो आखिरकार वो युवांग कांगे के साथ क्यों लड़ेंगे, अपनी जान का जोखिम है वो उठाकर। और हम देखते हैं फिर से वो थक करके अपने बेड पे बैठ जाता है और सोचता है कि अरे यार मेरे तो ना आगे से आगे एक और प्रश्न निकलते रहते हैं, मेरे तो प्रश्न भी खत्म नहीं होते। तभी जो जोंग है उसके रूम पे है ना नोक होती है, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ जोंग? और हम देखते हैं जोंग भी परमिशन दे, दे देता है कि आ जाओ। और ये और कोई नहीं सीकिन होती है और वो थोड़ी हड़बड़ाहट में जल्दी आते हुए बोलती है कि जोंग मैंने ना कुछ सोचा है, मैं तुमको उसके बारे में कुछ बताना है वो चाहती हूँ। तभी जो जोंग है उसे रोकता है और बोलता है रुको, पहले तुम मेरी नोट डायरी है ना उसे चेक करो, उसके बाद में तुम अपने विचारों रखना। तो जो सीकिन है उसे देख कर बोलती है अच्छा ये है क्या। तो हम देखते हैं जो जोंग होता है वो बोलता है कि जो ली, ली जियान ने हमें बताया था उसके शब्द और हमारे जो निष्कर्ष है उनको मिला करके ये जो रिजल्ट निकला है मुझे लगता है ये चीज़ होना बड़ा ही संभव है।
तो ये सारी चीज़ें पढ़ने के बाद में जो सीकिन है वो बोलती है मुझे लगता है कि ना आपको कोई योजना बनानी चाहिए, क्या आपने इस चीज़ को ना ध्यान में रखते हुए कोई प्लानिंग है वो बनाई है क्या? तो जो जोंग होता है वो बोलता है कि हाँ मैंने कुछ योजनाएं बनाई है, मैं आपको वो प्लानिंग बताता हूँ, फिर आप देखना इसके अंदर आपको कोई क्वेश्चन है कहीं पर डाउट लगता है तो अपने उसके ऊपर और ज़्यादा डिस्कस कर लेंगे। तो सीकिन बोलती है कि ठीक है जोंग तुम मुझे बताओ। इसी प्रकार से उनका जो डिस्कशन है वो चलता रहता है और हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है स्नोवर्स कल्ट है उसकी ओर, जहाँ पे अभी भी बहुत सारी डेड बॉडीज है वो पड़ी होती है और अभी भी साफ सफाई चल रही होती है, मतलब डेड बॉडीज़ को साफ करने का कार्य चल रहा होता है। और यहाँ पे हम जो हाई प्रीस्ट जैंग है उसे देखते हैं, वो भी सभी सभी लोगों को बोल रहे होते हैं भाई जितने भी रिसोर्सेज जो तंबू वगैरह टेंट वगैरह खाने का सामान वगैरह है उन्हें अलग इकट्ठा कर लो और जो भी डेड बॉडीज़ है उन्हें ले जा करके जो यहाँ पे ब्लड when है ना उसके रूम के पास में रख दो। और हम देखते हैं ये कह करके वापस से जो चर्च है उसके अंदर जाने लगता है। चर्च के अंदर हम देखते हैं लीडर को, वो अभी भी प्रार्थना है वो कर रही होती है। तभी जो जैंग है लीडर के पास आते हुए बोलता है कि आपको किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है, सभी कुछ हमारी प्लानिंग के अकॉर्डिंग चल रहा है और हज़ारों जो हमारे विश्वासी लोग मरे हैं तिनाई शहर के अंदर, अब हमें रोकने वाला कोई नहीं है। हम बहुत ज़्यादा है ना पावरफुल बन चुके हैं और किसी को भी हमारे ऊपर इस चीज़ के लिए संदेह वो नहीं होगा और आगे भविष्य के अंदर हम पे कोई भी दया है वो नहीं दिखाएगा। बस हमें जो जाँच टीम है या फिर जो स्पेशल टीम है उनके जाने का इंतजार है वो करना है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे जो लीडर होती है उसे थोड़ा बहुत हेजिटेट हो रहा होता है और वो बोलती है कि मुझे ना एक बार एक एक चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता है। तो ये सुनने के बाद में जो जेंग होता है हाई प्रीस्ट वो बोलता है कि क्या हमारी व्यवस्था में कहीं पे कमी रह गई क्या, आखिरकार आपको चिंता करने की क्या हो सकता है, आखिरकार क्या चिंता है मुझे बताइए। तो जो जो लीडर होती है वो पलटते हुए बोलती है उस रात को जब मैंने अपनी पावर का इस्तेमाल किया था तो किसी ने मुझे देख लिया था। तब जो हाई प्रीस्ट है वो बोलता है आपका कहने का मतलब जोंग जिस महिला को लेकर के आया था उसने देख लिया था। तब हम देखते हैं जो लीडर होती है वो बोलती है कि ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा चिंतित करती है, मुझे नहीं पता ये किसी प्रकार का छुपा हुआ खतरा हमारे लिए बन सकता है या नहीं, मुझे हमेशा इस इस चीज़ की चिंता लगी रहती है। तभी जो हाई प्रीस्ट है वो बोलता है कि आपको चिंता नहीं करनी चाहिए, आखिरकार किसने कहा कि एक व्यक्ति के पास कई शक्तियाँ वो नहीं हो सकती। इसके इसके अलावा हमारा जो स्नोवर्सी पंथ है वो अभी भी युद्ध में सबसे भारी नुकसान झेल करके निकला है, तो कोई हम पे इस बात को लेकर के संदेह भी है वो नहीं करेगा और अगर हमारे ऊपर कोई संदेह भी करेगा तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो थ्योरी कर सकते हैं, उनके पास कोई भी सबूत है वो नहीं होगा और जियांग क्षेत्र को इस चीज़ की कोई प्रभाव है वो नहीं होगी। ये सुनने के बाद जो लीडर होती है वो बोलती है कि हाँ ये बात सच है, जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग व्यक्ति होता है उसके सामने कोई भी चीज़ मायने नहीं रखती। एक बार जो जांच टीम यहाँ से चली जाएगी तो हम अपनी जो कार्रवाई है उसे शुरू है वो कर देंगे। और हमेशा जो सबसे स्वादिष्ट भोजन होता है उसे मैं लास्ट में खाना चाहिए क्योंकि उसमें टेस्ट ज़्यादा आता है। उसी प्रकार से जितने भी से उनके लीडर की जो योग्यता है उनकी पावर है मेरे को मिल जाएगी, तब तो मेरी जो शक्ति है वो अकल्पनीय रूप से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और बहुत ही ऊंचाई पहुँच जाएगी और मैं इस नई दुनिया की भगवान है गॉड है वो बन जाऊँगी। हमारा जो सीन शिफ्ट होता है और जो स्वीकन है वो बोलती है कल अगर हम छिपते छुपाते जो ज़ॉम्बी है उसके निशान की तलाश करें और ज़ॉम्बी के समूह के अस्तित्व की पुष्टि कर लें कि वो मौजूद है, तो जो जियांग क्षेत्र के लोग हैं उनकी इस चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा रुचि है वो होने वाली है। अभी जो जोंग है वो बोलते हैं हमें जो ज़ॉम्बी झुंड की बात है बिना किसी और को बताए उसी की तलाश है वो करनी होगी। तो जो स्वीकन है वो बोलती है कि आप सच कह रहे हैं, अगर दूसरे लोगों को इसके बारे में पता चलेगा तो वो अनावश्यक रूप से घबरा जाएंगे, तो इस मामले को आपको ही सोल्व करना पड़ेगा। फिर वो सरप्राइज होते हुए बोलती है इसका मतलब आप अकेले ये सारा काम वो करना चाहते हैं।
तभी जो जोंग अपनी जगह से खड़ा होता है और बोलता है फिलहाल मैं अकेला ही ये सारा काम कर सकता हूँ। अगले दिन हम देखते हैं जो जोंग होता है ज़ॉम्बियों को तलाश के अंदर बाहर जा रहा होता है। तो ये देख करके अंकल यू होते हैं वो बोलते हैं कि जोंग तुम कहीं पर जा रहे हो क्या? तभी जो जोंग होता है वो बोलता है कि एक्चुअली मैं चारों ओर बिखरे हुए जो ज़ॉम्बी है उनका सफाया करने के लिए जा रहा हूँ और अपनी जो स्वॉर्डमैन स्किल मैं टीचर लियांग से सीखी थी उसकी प्रैक्टिस करने के लिए जा रहा हूँ। तभी जो टीचर लियांग है वो बोलती है अगर ऐसी बात है तो मैं भी साथ में चलती हूँ और आपका जो मार्गदर्शन है वो भी कर पाऊँगी। तभी हम देखते हैं ये देख करके अंकल जो यू होते हैं और जो चुनने होते हैं वो बोलते हैं चलो मैं भी चलता हूँ आपकी हेल्प करने के लिए। तभी जो जोंग होता है वो बोलता है आप सभी लोगों को चलने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, वैसे भी जो नॉर्मल ज़ॉम्बी है, चलो आप लोग इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं तो ऐसा करते हैं कि हम चारों चारों दिशाओं में जाते हैं और आसपास के जो भी ज़ॉम्बीज़ हैं उनका सफाया वो कर देते हैं। तो वो सभी लोग एग्री हो जाते हैं। तो जोंग बोलता है आप सभी लोग है ना तैयार होकर के बाद में जाना और मैं पहले चलता हूँ। और हम देखते हैं जो हुआ हुआ होती है वो भी जोंग के ऊपर आकर बैठ जाती है। तो जोंग बोलता है चलो हुआ हुआ तुम मेरे साथ चलो। और हम देखते हैं जो जोंग होता है बाहर आ जाता है और अपनी गाड़ी निकाल करके एक जो सर्टेन लोकेशन होता है वहाँ पे आ जाता है। और अपने पास किसी प्रकार का है ना जो लोकेशन ट्रैकर होता है उसे निकालते हुए बोलता है कि जो स्नो वर्शिप कल्ट है वो उसका सीवर यहाँ से लगभग दस किलोमीटर दूर है, तो मुझे इस मेट्रो स्टेशन के अंदर जा करके देखना होगा क्या यहाँ पे ज़ॉम्बी है वो अवेलेबल है या नहीं। वाकई में ये जो चीज़ें मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर वो हुआ हुआ को बोलता है कि हुआ हुआ तुम्हारा काम ये है कि तुम अपनी जो नाक है उसकी स्मेल से पता लगाओगी कि जो ज़ॉम्बी है यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं। और हम देखते हैं कि इस चीज़ के लिए जो हुआ हुआ है वो भी एग्री हो जाती है। इसी प्रकार से जो जोंग होता है मेट्रो स्टेशन के अंदर आ जाता है। तो लेकिन जो हुआ हुआ होती है जहाँ जो जिस मेट्रो स्टेशन पर वो जा रहे होते हैं वहाँ पे मना कर देती है नहीं यहाँ पे कोई भी ज़ॉम्बी नहीं है। अब ये देख कर जोंग सोचता है कि इसका मतलब ये तो नहीं मैं कुछ ज़्यादा ही ओवर थिंक कर रहा था और जो स्नो वर्शिप की कल्ट की लीडर है वो इस, उसका किसी प्रकार का कोई गलत प्लान नहीं है, शायद मैं ही ओवर थिंक कर रहा था। फिर वो इसी प्रकार से अगले स्टेशन अगले स्टेशन जाता है। फिर वो फाइनली एक बहुत ही अबंडेंट एरिया के स्टेशन के अंदर आता है जहाँ पे जो हुआ होती है भयानक रूप से है ना इस प्रकार का रिएक्शन है वो देती है। फिर जोंग इस जगह को जीपीएस लोकेशन के अंदर देखता है और बोलता है कि यार ये जो जगह बहुत ही ज़्यादा दूर है कल से, यानी इन लोगों ने बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल है वो की है। और वो सामने की ओर देखता है तो वहाँ से एक बहुत ही ठंडा या चिल्ड जो हो रहा है वो निकल रहा होता है। ये देख करके जो जोंग है वो बोलता है लगता है यहीं पर वो जो ज़ॉम्बी है वो छिपे हुए हैं, तभी इस प्रकार का जो ओरा है यहाँ पे निकल रहा है। और ये जो एरिया है ये बहुत ही ज़्यादा संसाधन के मामले में कमज़ोर था, इसलिए सभी जो बेस हैं उन्होंने इस एरिया को बुला दिया। लेकिन जो युवा कांगे है उसने ना यहाँ पे ज़ॉम्बी को छिपाने के लिए सही जगह है वो चुनी है। अब जोंग ये सोच रहा होता है कि आखिर वो कैसे है ना ज़ॉम्बियों को पता लगाए जिससे कि ज़ॉम्बी किंग को भी पता ना चले और युवा कांग को भी पता ना चले कि मुझे इस जगह के बारे में पता चल गया है। तभी कुछ देर सोचने के बाद उसे याद आता है कि हाँ यार मुझे याद आया, और वो बोलता है कि किरण को मैंने बोला था कि एक कैमरे वाला जो माउस है वो मुझे बना करके दे दे, और उसने मुझे बनाया था, तो ये चीज़ मेरे आज काम आ सकती है। तो फिर वो जो कैमरे वाला माउस होता है उसे बाहर निकाल लेता है और उसे नीचे की ओर रखते हुए आगे की ओर रवाना कर देता है। और वो सोचता है कि अब सारी जो जिम्मेदारी इस चूहे वाले कैमरे के ऊपर डिपेंड करती है, अगर हमें वो चीज़ मिलती है या नहीं। और वो फिर उस चूहे को आगे की ओर रवाना कर देता है। लेकिन हम देखते हैं काफ़ी देर ढूंढने के बाद में भी उसे कोई भी ज़ॉम्बी के नामो निशान वो नहीं दिखाई देते और असफलता ही हाथ लगती है। फिर वो फिर से अपने आप को यहाँ पे गलत मानता है, लगता है कि मैं कुछ ज़्यादा ही ओवर थिंक कर रहा हूँ, मुझे इतना ज़्यादा है ना नहीं सोचना चाहिए इस बारे में, लेकिन चलो मैं यहाँ पे आ ही चुका हूँ और यहाँ पे हुआ हुआ ने भी इस प्रकार का रिएक्शन दिया है, तो मैं इस जगह को और भी ज़्यादा देर तक ढूंढ लेता हूँ, हो सकता है मुझे कहीं ना कहीं मिल जाए, मुझे दोबारा से ना इस स्टेशन को जाँचने की जरूरत है। और लगभग दो घंटे की मेहनत करने के बाद में फाइनली उसे ज़ॉम्बीज की जो जगह है वो दिख जाती है और जहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर ज़ॉम्बी होते हैं और यहाँ पे जो जोंग का डाउट होता है वो कंप्लीट हो जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है कि यहाँ पे मैंने निरीक्षण कर लिया और निरीक्षण करने के बाद में कम से कम तीन लाख जो ज़ॉम्बी है अवेलेबल है। और उसे याद आता है कि जो हमारा तेनाई शहर है उसकी जो पॉपुलेशन है वो लगभग दो करोड़ है। अगर कुछ समय और दे दिया गया युवान कांगे को तो वो सभी दो करोड़ जो है ना इंसान है, जो डेड बॉडीज है, उन्हें ज़ॉम्बी के अंदर कन्वर्ट वो कर देगी। हमें जल्दी एक ना कदम उठाना होगा और मुझे जाकर के कैप्टन यांग को इसके बारे में खबर वो देनी होगी। लेकिन जो ये माउस है मैं इसे साथ में नहीं ले जा सकता, ये निगरानी करने के काम आएगा और उसे ऐसी जगह छिपाना होगा ताकि युवा कांगे या फिर जो ज़ॉम्बी किंग है इसे ना देख पाए। तो वो उस चूहे को उधर ही साइड के अंदर छिपा देता है। फिर जो जोंग होता है फाइनली उस पोर्टल से बाहर आ जाता है और बाहर आकर के जो जोंग है वो बोलता है कि हालांकि जो मेरा अनुमान था वो पक्का हो गया, लेकिन ये बात खुशी की नहीं है, दुख की है और असली चुनौती तो अब बाकी है। और इसी के साथ ये जो एपिसोड होता है खत्म हो जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। दिल के अंदर कोई बात हो कमेंट के अंदर लिख देना। मिलते हैं एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।